हेलो फ्रेंज गुड मॉर्निंग बहुत सुर्वे सुबह का टाइम है और मेरे जो भी सब्सक्राइबर्स है जो भी यूटुब देखते हैं और यूटूबर्स के व्लॉग्स देखते हैं उनको पता होगा एक फेमस यूटूबर है यूटूबर प्रियंका और प्रिती दोनो भी सिस्टर्स हैं और मैं प्रिती की जो है शादी फिक्स हुई थी आमन से और बहुत सब कुछ अच्छा था और अचानक से कुछ तो प्रॉब्लम्स आये हूंगे मुझे भी सड़नली मैं यूटूब से थोड़ा सा मैंने बोलते ना गैप लिया था तो मुझे अचानक से म लगे क्यों हुआ है इनके बीच में जगड़ा आखिर क्या प्रियंका थी इसकी कारण तो मुझे बहुत ही शॉकिंग लगा और जब मैंने यह वीडियो देखा तो फिर मुझे ऐसा लगा कि मतलब कोई मजाक होगा या कुछ होगा पर जब मैंने देखा वो प्रीती जो है प्रियंका के घर आई थी चंदीगर और कोई इस बारे में कोई बात नहीं अदर्वाइस पहले वीडियो में मैं देखती थी जब आई थी तो शान्दी के लिए खरीदना है मतलब कोई बात न मैं अशुर होगी मैं वो टैग देखके उसके बाद मैंने देखा कमेंट बॉक्स में भी और बहुत सारे लो यूटूबर्स जो है वो जबरदस्ती उनके नाम का चैनल बना बना के मतलब उनके नाम का टैग लगा लगा के अपना चैनल चलाने की कुशिश करें तो फोटो लगा रहे हैं पहली बात तो कोई भी हो चाहिए वो कोई यूटूबर या कोई भी आप किसी के परमिशन अगर आपकी फैमिली है तो आप उनके पिक्स लगाते हो थबनेल में इस नाट प्रॉब्लम विकॉस आप उविसली आप उनका परमिशन आपके साथ होता ही है या फ पिर जो भी है अब अगर उसके पिक्स यूज़ कर रहे हो तो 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 आट इस नाट अट आल गुड आए मस्ट से आप जस्ट सोच के देखिए आप भी एक यूटूबर है भगवार ना करें आपके साथ एक चोटा सा भी खासा हो जाए और कोई भी आपकी पिक्स लेके इस टैक भी लगा के रखाया कि प्लीज मेरे पिक्स ना यूज़ करो मुझे गैप चाहिए क्या आप लोग को थोड़ी से भी शरम नहीं आनी चाहिए किसी की लाइफ में इतनी बड़ी प्रॉब्लम हो गई है किसी की शादी तूट गई है या किसी ने तोड़ दिया है जो भी जाहिक क्योंकि किसी को नहीं पता तो सब अपने मन से बहाने बनाके प्लीज रिजन ना डाले सबसे पहले दूसरी बात आपको उनके पिक्स रखके उनके फैमिली के मुदर के ब्रॉदर के सुस्टर के और सबसे बड़ी बास आप कैसे प्रियंका को इस चीज के लिए ब्ल प्रियंका ने खुद अपने मुझसे कहा कि मैंने जो भी है हमेशा से अपने भाइबेनों को भी अच्छा ही बोला कि तुम लोग भी ऐसा करो ताकि तुम लोग भी अपना समाज सको आस यू अल नो कि उनके फादर नहीं है तो और अगर उसकी बहन इतनी बड़ी विलन होती है उसके जिंदगी में तो क्या वह अपने बहन के याँ पहा के रुपती है उसके बहन उसको इतना सपॉर्टी कर रही है एमूशनले तब ही हो उसके यां पहा आखे इतने देर अब जब कि उनके शादी का मैंटर इतना फेमस हो चुका था दोनों भी एक यूटूबर थे उसका उनके फियांसी जो थे हमन वो भी एक यूटूबर थे मैंने उनके भी कुछ वीडियोस देखे थे एक दो वीडियोस मैंने काफ़ी टाइम पहरे देखे थे वो मुझे सजेशन में आ रहे थे तो मैंने जिस्ट चेक करने के लिए तो मैंने जिस्ट चेक करने के लिए देखे थे तो हाँ बस उतना ही वीडियोस मैंने देखे थे जादा वीडियोस मैंने देखे नहीं तो आप क किसी की भी emotional topic पर इतना वीडियोज बनाने के लिए और मैं यह वीडियोज उनके emotional feelings को हेट करने के लिए नहीं बनाया मैं यह वीडियोज उनोगों के लिए बना रहे हूं जो लोग उनके नाम का यूज या उनके pics का photos का यूज़ करके thumbnail में अपनी YouTube के वीडियो को views देना चाहते हैं या फिर उनको अपनी चैनल को famous करना चाहते हैं ऐसा मत करो यार मत करो ऐसा महवान ना करें अगर किसी के साथ मेरे साथ आपके साथ कुछ भी छोटा मोटा हाथ साथ और कोई हमारे हम थोड़े से भी famous हों कोई हमारे channel को लेके इतनी बक्वास बाते करें या हमारे feelings को लेके ऐसे share करें हमारे photo share करें हम जब भी YouTube channel open करें हमें अपने pics दिखें जिसमें की यहां गंदे गंदे taglines हो कि प्रीटी के बीच में किस ने लगाई आग उसकी ध्यान को मतलब shut up man shut up इतने दिन से उन लोग उसकी शाली fix होई थी इतने दिन अगर उसको आग लगाना होता या उसके बोलने से सब कुछ हो जाता तो क्या पहले नहीं हो गया होता आप लोग कह हां के बाते कहां लेके जाते हो जब वो खुद बंदी प्रीती खुद बोल रही है कि मेरे जो भी हुआ उसके पीचे कोई खारण नहीं है मैं को समझ मैं मेरी गलती थी मैं अपने family को टाइम नहीं दी यह तो आप लोग कौन होते हो कौन होते हो आप लोग किसी को judge करने वा खाली एक tagline डालके और बीच में दो बाते बोलके job को पता में आप कैसे सोच रहे हो कि आपके video को व्यूज मिल जाए इसलिए आप यह कर लो just stop doing this stop doing this प्रियंका ने कुछ कहा कि मेरी अपनी life नहीं है मैं बड़ी हूँ तो क्या मेरी मेरी शादी होगी है क्या मेरी life नहीं है उसका बोलना बिलकुल सही है चाहे लड़का हो यह लड़की हो शादी हो जाता है तो जो भी उनके partner होते है उसको बच्चा नहीं हो रहा है यह उसका कि एक पर्सनल मैटर है पर्सनल बात है आप लोगों को शरम नहीं आती है उसमें भी आप लोग बोलोगे कि अगर कि कुछ बांच है तू इस लिए ऐसा कर रही है तो उस लिए प्रच यह सकती है किसी वीडिकी को जिसको बच्चा नहीं हो रहा है उसके emotions को आप लोग समझ सकते हो एक और तो कि अगर आप किसी के लिए ऐसा बोलतो तो आप शरम आने चाहिए आपको अगर आप एक और तो किसी और तो को पांच बुलाते हो या किसी बच्छा नहीं होने पर उसको comment करते हो तो शरम आने चाहिए आप समझ में आया आपको ऐसे comments करते हो आप लोग उसकी family नहीं है उसके relatives नहीं देखते होंगे videos उन लोगों को नहीं उसको नहीं पूरा लगता होगा कि मेरे family मेरे relatives यह देखते होंगे मेरे बार में ऐसा बुला जा रहा है उसका पता नहीं मुझे जहां तक यहां दो बार मुझे पता है मुझे नहीं पता उसके रहा कितना miscarriage वह उसको वह इतनी pain में थी शरम नहीं आया आप लोगों को उसका pain आप लोगों को पता है कुछ कर रही है तो अप लोग उसको ऐसे tax होगे वह अपनी जिंदगे नहीं जी सकती अगर वह अपनी जिंदगे G तो हसके ब महर को बाढ़ सकते हैं कि अपना देख सकते हैं सब अपना देख रहे हैं तो आप लोगों को क्या प्रॉब्लम है आप लोग अपना काम करें आप अपने काम से मतलब रखिए ना कि किसी के यह से कमेंट्स करें बहुत सारे नदब सब्सक्राइबर्स और वीवर्स हैं जो मेरे माद से बिल्कुल एगरी करेंगे और जो बहु बहुत अच्छे कमेंट्स करते हैं बहुत स्ट्रॉंगली इसको मोटिवेट करते हैं हैट सोफ टु देम है इसको वोलते हैं समझदार एक निक्ची और एक और एक और चीजे बोल दे कि तू एक पांज है और तू ऐसी है तू वैसी है तू आग लगाई है किसी की अच्छे ही बुलेंगे और उसके बाद भी कोई जो भी छोटे हैं वो कोई अपने बड़ों का सुनके तो करेंगे नहीं वो अपने मन से ही करेंगे तो अगर उनके लाइफ में कुछ भी होता तो उसके लिए ज़रूरी नहीं कि किसी बड़े को ही ब्लेम किया जाए प्लीज ये जो भी उनके लाइफ में मैटल हुआ है जो भी उनका ब्रेक अप हुआ जो भी हुआ है उसके फाल्टू कमेंज करके फाल्टू बाते करके अपना चैनल चलाने का मस सोचो कितने दिन चला लोगे भाई कितने वीज ले लोगे एक वीडियो पर दो वीडियो को उसके बाद अगर आपके कंटेंट से नहीं होंगे अच्छे तो कहां से ले लोगे भी वीज कुछ तो सोचो I'm really sorry मैंने किसी को अपने बातों से हट किया होगा तो लेकिन कोई भी यूटूबर है अगर वो एक लेडि से स्पेशली है आप भी लेडियो तो उसके बारे में इसे फालतू कमेंट करके उसकी शादी तुट गई वो बांच है और इसे फालतू कमेंट करके और अपने टैग लाइन्स लगा के आप बहुत बड़ी यूटूबर नहीं बन जाएंगी अगर आपके अंदर इतना दम है ना तो आप खुद अपने कंटेंट से और अपने खुद के दम पे अपने व्यूज बढ़ाएं मैं अभी एक छोटी मोटी यूटूबर हूँ मुझे कोई शौक नहीं है कि मैं इतने अपने व्यूज और यह पर मेरी अपनी परसनल मेरी छ चैनल नहीं चला सकती हो तो प्लीज वैसा मत करो हो सकता है आपकी भी गलती नहीं हो आप यह देख देख के एक नहीं किया दूसरे नहीं क्या करें बड़ प्लीज बंद कर दो उसको जब वो खुद बोल रही है वो कोई अगर बड़ा है उसके छोटे हैं तो कोई किसी का लेता है जैसे उसकी शादी फिक्सविती तो भी वो उसका अपना डिसिजन था और अब नहीं है तो भी वो उसका अपना डिसिजन है तो उसमें उसकी बड़ी बड़ों का कोई गलती नहीं चाहिए उसकी बड़ी भाई और बहनों प्लीज वो भले से वो छोटी छोटे भा ट्राइग लाइन और इतने फोटोस जालके उसमें ये कर दो सबकी अपनी लाइफ होती है वह बंदी खुद इतना इमोशनल होके कल अपने यूटूब बोल दी वीडियो में कि मैं बड़ी हूं तो क्या मैं मेरा ठेका मैंने ये मेरी जिम्मेदारी है कि हर चीज की मैं साथ द इनकी उसको बूरा नहीं लग रहा है उसके husband को बूरा नहीं लग रहा है तो please आप लniejsze सब चीज से बंद करें और अपने दिमांग से सौचके जब किसी और ऑरत के लिए इ Tools युज करते हैं बांज और ये इक फालतोवड時間 कि ले नब्लेम कर रहे तो उसके पहले कि वीडियो देखो, जब वह प्रेगनेंट थी, जब उसका मिसकरेज हुआ, वो किस पेइन से गुजरी है, प्लीज जाके देखे, मिरी दॉर्टर रो रही है, यह वीडियो मैं यही प्हेंट कर रही हूँ, और प्लीज में अप लोगों से ब प्रियंका भी बहुत अच्छी है वो अपने लाइफ में स्ट्रगल कर रही है तो आप लोग मत कमेंट करो अगर आप उनके सब्सक्राइबर्स हैं तो प्लीज उनकी वीडियो को देखो अच्छा लग रहा है जो तो देखो नहीं अच्छा लग रहा है मत देखो पर प्लीज तू कमिट्स मत करो प्लीज थैंक यू